ध्यान क्या है? ध्यान हमें क्यों करना चाहिए? बड़े बड़े संत महात्मा महापुरुष क्यों कहा करते हैं कि हमें निरंतर ध्यान करना चाहिए? आइए बात करते हैं ध्यान से होने वाले आध्यात्मिक लाभ की। ध्यान योग एक ऐसी कला है जिससे कई प्रकार के लाभ होते हैं, जिनमें से एक आध्यात्मिक लाभ भी है। निरंतर ध्यान करने से मनुष्य में सात्विक तत्वों की वृद्धि होने लगती है। परिणाम स्वरूप काम, क्रोध, लोभ, घृणा, हिंसा, द्वेष, ईर्ष्या आदि के कुविचार निरंतर दूर होते रहते हैं। इससे आपका मन शांत और प्रसन्नचित्त बना रहता है। ईश्वर का ध्यान करने से ईश्वरीय गुणों का विकास होता है, जो सभी प्रकार से व्यक्तित्व विकास में सहायक होता है। ध्यान से संकल्प शक्ति मजबूत होती है तथा आत्मविश्वास बढ़ता है। ध्यान करने वाला कभी भी हताश और निराश नहीं हो सकता, क्योंकि उसको ईश्वर पर भरोसा होता है। ध्यान से निरंतर प्राण तत्व की वृद्धि होती है, जिससे मनुष्य की प्रत्येक इंद्रिय का प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है। आंखों और चेहरे पर तेज चमकने लगता है, विचारों में दृढ़ता आने लगती है, वाणी और दृष्टि में ऐसी सम्मोहन शक्ति विकसित हो जाती है कि उसकी कोई भी बात टाल नहीं सकता। और अधिक तो क्या कहा जाए, जब योगी योग की उच्च अवस्था में पहुंच जाता है तो विभिन्न प्रकार की रिद्धियां सिद्धियां उसे उपहार स्वरूप मिलती हैं। लगातार ध्यान करने से एकाग्रता बढ़ती है, जिससे हर बात को ध्यान से सुनने और हर काम को ध्यान से करने की आदत बन जाती है। इससे स्मरण शक्ति भी बढ़ती है, जिससे आप लंबे समय तक किसी भी बात को याद रख सकते हैं। ध्यान से सभी प्रकार के रोग दूर होते हैं। विचार और आचार शुद्ध होने से किसी भी प्रकार के मानसिक रोग के होने की संभावना कम हो जाती है।